दोस्तों आदर और आदाब, अभिनंदन, आभार। Welcome to Bhushan Science which is more than just a class. दोस्तों up CNET BSc nursing entrance का एग्जाम बहुत ही जल्द होने वाला है चौदह जून को, है ना। इससे रिलेटेड काफ़ी बच्चों के ये डाउट है कि सर हमसे फॉर्म भरने में काफ़ी कुछ गलतियां हो गई हैं, तो क्या होगा आगे, हम लोग फॉर्म, हमारा फॉर्म रिजेक्ट होगा क्या, कि या फिर ऐसा कुछ तो नहीं होगा कि हम लोग एग्जाम दे ही नहीं पाएंगे, एडमिट कार्ड आएगा कि नहीं आएगा। बहुत सारे टेंशन आप मेरे my dear beloved students के दिमाग में है। इसी से रिलेटेड मैंने ये वीडियो बनाया है। इसको मैंने बहुत रिसर्च करके बनाया है दोस्तों कि क्या आपको घबराने की ज़रूरत है कि भी नहीं है, और अगर आपसे कुछ गलती हो भी गई है तो उसकी रेमेडी क्या है। दोस्तों सब आपको इस वीडियो में आराम से, इत्मीनान से, सुकून से बताऊंगा, तो समझते चलना दोस्तों। फॉर्म भरने के अगर आपकी कोई गलती हो भी गई है, पहली बात अगर नहीं हुई है तो अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। अगर आपकी गलती हो भी गई है तो सबसे पहली बात पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। हर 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 समस्या का इलाज होता है दोस्तों। अच्छा, सबसे पहले up CNET की मैं आपको एक ऑफिशियल अपडेट प्रोस्पेक्टस पे लेके चलता हूँ, वहाँ पे आपको दिखाता हूँ अगर आपसे गलती हो गई है तो क्या आपको करेक्शन करने मिलेगा कि नहीं मिलेगा। बहुत तो बच्चे तो पहले से यही परेशान हैं, इसी आस में बैठे हुए हैं अभी तक कि सर हमारे से गलती हो गई है तो ये लोग करेक्शन विंडो ओपन करेंगे कि नहीं करेंगे, इसी से रिलेटेड उनको डाउट है। तो दोस्तों सीधा सीधा मैं आपको लेके चलता हूँ उसके ऑफिशियल ब्रोशर पे। ये फॉर्म भरने में कोई गलती, जैसे ये परेशान है ना, ये जैसे ये परेशान है ना, आपको ऐसे परेशान नहीं होना, आपको ऐसे हंसते रहना है, आपको ऐसे हंसते रहना है, कुछ नहीं होता है भाई, आपको ऐसे हंसते रहना है, है ना, आपको ऐसे बस हंसते रहना है। देख रहे हो शक्ल, देख रहे हो उसकी, आदमी हंस रहा है ना, इसकी तरह परेशान आपको नहीं होना है दोस्तों, बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, पैनिक मत हो, सब चीज़ें बताता हूँ। देखो यूपी सीनेट का, यूपी सीनेट का जो इंफॉर्मेशन ब्राउज़र है ना, उसमें उन्होंने कुछ क्लियर कट बातें लिखी हैं। सबसे पहले देखो ये, अगर आप ये यूपी सीनेट का ब्रोशर है, है ना, जो उन्होंने डाउनलोड, आप इसकी, आप इनकी वेबसाइट पर डाउनलोड कर सकते हो, ABVMU का ब्रोशर। इसके पेज नंबर फाइव में ना, इन इसके पेज नंबर फाइव में, इसके ये पेज नंबर फाइव में ये देखो, इसके हेडिंग का instructions to candidates for filling online application form. दोस्तों इसके पेज नंबर फाइव में इन्होंने पहले से ही क्लियर कर दिया है, नो चेंज। देखो यहाँ पे no change in the application form will be possible after final submission. तो जो मेरे my dear beloved students, जो लोग ये आस लगा के बैठे हैं कि सर करेक्शन विंडो ओपन होगी, भाई मैं आपको पहले से ही बता देता हूँ करेक्शन विंडो ओपन नहीं होगी। तो सर ये तो ये तो आपने परेशानी में डाल दिया हमको। अगर आप बोल रहे हो कि करेक्शन विंडो ओपन नहीं होगी तो अपन कैसे करें जिनसे करेक्ट, जिनसे गलती हो गई है। सीधा आपको लेके चलता हूँ अब आपको, आपको वीडियो पे ये समझना क्या करने वाले हैं अपन। देखो दोस्तों, कोई भी आप जब आप फॉर्म भरते हो ना, कोई भी फॉर्म भरते हो आप, है ना, उसमें ना दो टाइप की, दो टाइप की डिटेल्स होती हैं। एक होती है असेंशियल डिटेल्स, एक होती है असेंशियल डिटेल्स, एक होती है नॉन असेंशियल डिटेल्स।
सर ये क्या है, सब बताऊंगा। असेंशियल डिटेल्स में, असेंशियल डिटेल्स में अगर आपकी गलती हुई है तो यहाँ पे आपको चिंता करने की बात है। कुछ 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 बच्चे तो नॉन असेंशियल डिटेल्स में भी चिंता कर रहे हैं, तो मैं ये दोनों कैटेगरी तो आपको पूरा समझाऊंगा। यहाँ पे आपको चिंता करने की जरूरत है, लेकिन वैसे भी यहाँ पर चिंता करने की जरूरत क्या है कि एकदम एकदम पैनिक नहीं होना है, चिंता करने उसका भी सॉल्यूशन आपको बताऊंगा। लेकिन समझना कोई नॉन असेंशियल डिटेल है, सपोज करना वो अभी मैं आपको बताऊंगा, उसके डिटेल के लिए भी अगर आप परेशान हो रहे हो तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो कोई भी फॉर्म फॉर्म फिलिंग के प्रोसेस में दो टाइप के डिटेल्स होते हैं, असेंशियल और नॉन असेंशियल। पहले ना मैं अब ये यूपी की बात हो रही है तो यूपी से रिलेटेड मैं आपको नॉन असेंशियल डिटेल बताता हूँ क्या क्या है। देखो दोस्तों समझना, अगर आपने एड्रेस अपना गलत भरा है, मैं यहाँ पे नॉन असेंशियल डिटेल की बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, नॉन असेंशियल डिटेल की बात कर रहा हूँ, एक एक के ऊपर अच्छे से चर्चा करेंगे, ठीक है। अगर आपने एड्रेस, एड्रेस गलत भरा है, एड्रेस भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है करस्पॉन्डेंस, एक होता है परमानेंट। करस्पॉन्डेंस मतलब जहाँ पे आप प्रेजेंट, जहाँ पे आप प्रेजेंटली रह रहे हो, परमानेंट एड्रेस मतलब जहाँ पे आप शुरू से ही रहते आ रहे हो, परमानेंट एड्रेस है आपका। अब आपने एड्रेस गलत भर दिया तो भाई चिंता करने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, आपका फॉर्म रिजेक्ट यहाँ तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है, फॉर्म तो रिजेक्ट होगा ही नहीं। अच्छा, स्कूल नेम, बच्चे क्या कर रहे हैं सर हमने स्कूल नेम तो भरा है लेकिन स्कूल नेम में सर हमने स्पेलिंग गलत ली है। अरे कुछ नहीं होगा भाई, चिंता की करने की बात नहीं है, यहाँ भी कुछ नहीं होगा। सर आप हमने एड्रेस में पिन कोड 492004 होना था, हमने 492001 डाल दिया, कुछ नहीं होगा भाई, बिल्कुल परेशान मत हो। यहाँ पे एड्रेस स्कूल नेम की स्पेलिंग में, जहाँ के बोर्ड में अगर आपसे दिक्कत हो गई, बोर्ड की स्पेलिंग में आपने गलती हो गई, स्कूल नेम में आपने होली क्रॉस सपोज करना, आपका स्कूल का नाम है होली क्रॉस कापा, समझ सपोज करना है ना, और आपने कापा वहां से हटा दिया, होली क्रॉस लिख दिया, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ भाई, दिल पे मत लेना, तो कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होता है, ये सब चीजें इतनी ज्यादा मैटर नहीं करती हैं। पिन कोड कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा फोटोग्राफ, तो, तो फोटोग्राफ असेंशियल है, मेरे को समझना फोटोग्राफ असेंशियल है, लेकिन फोटोग्राफ का कुछ यूपी में नॉन असेंशियल पार्ट आपको बताता हूँ जिसके लिए आप लोग परेशान हो रहे हो। अगर फोटोग्राफ में नीचे आपने डेट नहीं लिखी है, है ना, कोई बात नहीं, कुछ नहीं होगा आपका, तो भी एडमिट कार्ड आएगा, तो भी एडमिट कार्ड आएगा, चिंता की बात नहीं है। वहां पे आप जाके एग्जाम सेंटर पे एक सेंटर हेड से जाके आप बात कर सकते हो कि हमसे एक गलती हो गई, डेट हमने नहीं लिखी। अच्छा, अगर आपने डेट गलत लिख दी है, हो सकता है किसी ने 2024 की जगह 2023 लिख दी, बाद में अपलोड करने के बाद पता चला, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल घबराने की बात नहीं है, कुछ नहीं होगा। वहाँ पे जाके आप, जहाँ पे आप एग्जाम देने जाओगे ना, आपका इस केस में भी एडमिट कार्ड आएगा, इस केस में भी आपका एडमिट कार्ड आएगा, वहाँ पे जाके आप बात करना, ठीक है, एग्जाम सेंटर पे, कुछ नहीं, डरने की बात नहीं है। अच्छा, सिग्नेचर इन्होंने बोला था कि ब्लैक से करना है, इन्होंने सिग्नेचर क्या बोला था कि सर ब्लैक से करना है, लेकिन कुछ बच्चे जल्दी जल्दी में ब्लू से कराए, कुछ बच्चे ग्रे से कर दिए या कोई दूसरी पेन से कर दिए, ब्लू से आप सिग्नेचर अपलोड कर दिए और आप ग्रे से कर दिए। भैया कलर इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है जितना सिग्नेचर इंपॉर्टेंट होता है। आपका यहाँ पे भी, यहाँ पे भी आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, ठीक है, आपका एडमिट कार्ड आएगा। अच्छा दोस्तों, मैं आपको अब जो छठा पॉइंट है इसमें वेरिफिकेशन शीट, आपको यूपी में एक वेरिफिकेशन शीट अपलोड करनी थी। इसका वेरिफिकेशन शीट में फोटो और सिग्नेचर इंपॉर्टेंट है, वो असेंशियल में आता है, लेकिन नॉन असेंशियल में सपोज करना वहां पे फ्रेज लिखा था उन्होंने, उन्होंने बोला था कि ये फ्रेज लिख के दिखाना। अब सपोज करना आपने फ्रेज गलत लिख दिया तो क्या आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा? नहीं होगा भाई फॉर्म रिजेक्ट। फ्रेज, फ्रेज वो सिर्फ वेरिफिकेशन एक ना एडिशनल इंफॉर्मेशन या एडिशनल, एडिशनल स्क्रूटिनिटी के लिए उन्होंने वेरिफिकेशन शीट मंगाई। अब भैया आप फोटोग्राफ अपलोड कर रहे हो, है ना, आप सिग्नेचर भी अपलोड कर रहे हो, उसके बाद भी आपको वेरिफिकेशन शीट में फोटो और सिग्नेचर डालना है, है ना। तो अगर उसमें, उसमें आपको वो, उसमें फोटोग्राफ और सिग्नेचर आपको सही डालना है, लेकिन अगर आपने वेरिफिकेशन शीट में फ्रेज में कोई गलती की है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। आइडेंटिफिकेशन मार्क किसी बच्चों ने नहीं लिखा, ऐसे ही अपलोड कर दिया तो परेशान हो रहे हैं कि सर हम, अरे भाई परेशान हो रहे हैं कि सर हमारा एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। सर क्या वेरिफिकेशन आइडेंटिफिकेशन मार्क में मैंने स्पेलिंग मिस्टेक कर दिया या मैंने गलत लिख दिया आइडेंटिफिकेशन मार्क? देखो अगर आपने गलत लिखा है, मतलब अगर सपोज करना आपके, आपके जैसा ये मेरा हैंड है, ये मेरा हैंड है, यहाँ पे मोल है, अगर मैंने मोल में लेफ्ट हैंड की जगह राइट हैंड लिख दिया तो दिक्कत है, लेकिन अगर आपने आइडेंटिफिकेशन मार्क लिखा ही नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, और अगर लिखने के बाद भी स्पेलिंग मिस्टेक हुई है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना। वैसे आइडेंटिफिकेशन मार्क इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है जितना इंपॉर्टेंट फोटोग्राफ और सिग्नेचर होता है, इसलिए मैंने वेरिफिकेशन शीट के आइडेंटिफिकेशन मार्क को नॉन एसेंशियल में लिखा, इसकी आपको चिंता करने की जरूरत ही नहीं। अच्छा तो ये सारी आपके, ये सारे, अच्छा दूसरी बात, फीस रिफंड के लिए भी बहुत बच्चे परेशान हैं, नॉन एसेंशियल में आता है। कैसे सर? भाई आपने सपोज करना दो बार या तीन बार पेमेंट कर दिया, भैया रिलैक्स रहो, दो, अगर जितना एक्सेस पेमेंट हुआ होगा ना वो आपको रिटर्न हो जाएगा, कोई इसमें डरने की बात नहीं है, है ना। यूनिवर्सिटी का जो गेट पेमेंट गेटवे, जिस गेटवे से आपको ज़्यादा पैसा गया है उसी गेटवे से वापस पैसा आ जाएगा, ठीक है, चिंता की बात नहीं है, वो गेटवे ऐसे ही डिजाइंड होते हैं। इंटर, ये जो आईटी के गेटवेज होते हैं जो आपको इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू या फिर आप नेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग के थ्रू जो पैसा आप ट्रांसफ़र करते हो, उनके गेटवे डिजाइन ही ऐसे होते हैं कि अगर आपने एक से ज़्यादा बार उनसे पैसा चले गया तो वो वापस आ जाएगा, वो वापस अपने आप आ जाएगा, लेकिन उसको टाइम लगता है, परेशान होने की इसमें ज़रूरत नहीं है। इन्हीं कि इन्होंने अपने बोर्ड ऑफ स्कूल का भी नाम, जैसे कोई कोई सीबीएसई वाले तो उन्होंने सीजी लिख दिया या राजस्थान लिख दिया, इतनी कोई चिंता करने की बात नहीं है, ठीक है। अच्छा नेम में ना अक्सर बच्चे, नेम में ना आप लोग अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं, क्या सर फर्स्ट नेम फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम। मैंने क्या किया सर, फर्स्ट नेम अलग लिखा, मिडिल नेम अलग लिखा और लास्ट नेम अलग लिखा, तो क्या ये सही है? और सर मैंने क्या किया, मिडिल नेम गल, मिडिल नेम को फर्स्ट नेम में कंबाइन कर दिया, कुछ नहीं होता है। देखो एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे मेरा नाम है भरत कुमार डुलानी, ठीक है, तो मेरा फर्स्ट नेम क्या होगा भरत, मिडिल नेम क्या होगा कुमार और लास्ट नेम क्या होगा डुलानी। अब अगर मैंने फर्स्ट नेम में ही लिख दिया भरत कुमार और मिडिल नेम को छोड़ दिया तो भी कोई दिक्कत आएगी नहीं, कोई दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों। अगर आपने यहाँ पे लिखा भरत, फिर यहाँ पे लिखा कुमार, फिर यहाँ पे लिखा डुलानी, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपने भरत कुमार लिखा, मिडिल नेम छोड़ दिया और लास्ट नेम में लिख दिया डुलानी, ये एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो भी कोई दिक्कत नहीं। इसमें परेशान होने की आप लोगों को बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो सर अगर परेशान होना भी है, देखो परेशान तो बिल्कुल नहीं होना है, अगर थोड़ी बहुत चिंता की बात है तो ये वो या ये, उसकी भी, उसके लिए भी मैं आपको बताऊंगा रेमेडी, चिंता की बात नहीं है। देखो अगर आपने ये देखो ये फर्स्ट नेम अगर आपने एज पर टेंथ सर्टिफिकेशन नहीं कुछ और लिखा है, है ना, फिर मिडिल नेम, मिडिल नेम की तो ऐसा खासा कोई दिक्कत है ही नहीं। लास्ट नेम, फादर्स नेम भी आपको टेंथ सर्टिफिकेट के हिसाब से लिखना है, मदर्स नेम भी आपको टेंथ सर्टिफिकेट के हिसाब से निकला है। अगर आपने डेट ऑफ बर्थ गलत लिखी है, अगर आप सपोज करना जेंडर में हो, अगर आपका मेल है और आपने फीमेल भर दिया या आप फीमेल हो तो मेल भर दिया, तो क्या करना है सर बताऊंगा अभी, चिंता नहीं है। ईमेल एड्रेस आपने गलत डाल दी, पता चला किसी और ईमेल एड्रेस डाल दिया आपने, आपने मोबाइल नंबर जो ऑल्टरनेट डाला है वो गलत डाला आपने, आपने अपनी कैटेगरी गलत डाली। कुछ कुछ लोग जनरल, कुछ कुछ लोग जनरल होते हैं गलती से ईडब्ल्यू चला जाता है, और कुछ कुछ लोग ईडब्ल्यूएस होते हैं तो गलती से एस टी एस टी जाता है, इसमें दिक्कत होगी। या फिर आपकी सब कैटेगरी, अगर आपने ये सब चीज़ें गलत डाली और अगर आपने फोटोग्राफ स्पेक्स के साथ अपलोड कर दिया है, सपोज उस फोटो उसमें क्लियर कट फोटोग्राफ के लिए लिखा हुआ है कि आपको विदाउट विदाउट स्पेक्टिकल्स करना है, अगर आपने विद स्पेक्टिकल्स कर दिए, अच्छा सिग्नेचर में अगर आपने ओवर राइटिंग कर दी, देखो समझना, जैसे मैं ना ये कर रहा हूँ, ये भरत मैंने ऐसे लिखा और मैंने यहाँ पे ऐसे ये ओवर राइटिंग, इसको बोलते हैं ओवर राइटिंग, इसको क्या बोलते हैं ओवर राइटिंग। अगर आपने ऐसे ओवर राइटिंग करी तो ये स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है, लेकिन फिर भी अगर आपसे हो गई है तो क्या करना है दोस्तों, मैं आपको अभी बता रहा हूँ, असेंश अभी बता रहा हूँ, ये सारे डिटेल्स, ये वाले, ये वाले डिटेल्स में अगर आपसे गलती हुई या ये वाले आपके डिटेल्स से गलती हुई तो भी आपका एडमिट कार्ड आएगा, आपको एग्ज़ाम देने मिलेगा। पर अगर आपसे ये गलती हो गई है और आपको ये बात पता है तो मैं आपको सजेस्ट क्या करूँगा, मैं आपको सजेस्ट क्या करूँगा, ये हेल्पलाइन नंबर है, इसमें आप लोग बार बार कॉल करके इनसे पूछो, परेशान करो इनको, है ना। पर मैं आपको गारंटी के साथ बोल रहा हूँ कि आपका एडमिट कार्ड जरूर आएगा। एडमिट कार्ड रिजेक्ट किसी का नहीं होता है दोस्तों। रिजेक्ट वो तब होता है जब ना इंफॉर्मेशन ब्रोशर में अलग से उन्होंने एक क्लॉज बना के लिखा रहता है कि अगर आपने ऐसा ऐसा किया और वहां अगर आपने ऐसा ऐसा किया, हम आपको बता रहे हैं, कौन, ABVMU वाले, वो बोल रहे हैं कि आपने ऐसा ऐसा किया और आपने ऐसा करने के बाद ये गलत है तो रिजेक्ट कर देंगे, तो उस केस में रिजेक्ट होता है। अगर उन्होंने क्लॉज में लिखा ही नहीं है रिजेक्शन का तो आपका एडमिट कार्ड रिजेक्ट नहीं कर सकते वो लोग दोस्तों, क्योंकि ये गवर्नमेंट बॉडी है दोस्तों, यहाँ पे सारा काम पेपर के हिसाब से होता है। तो आप लोग निश्चिंत रहिए, सबका एडमिट कार्ड आएगा, ठीक। फिर भी आप लोग इन नंबर्स पे कॉल करके उनको परेशान कर सकते हैं कि सर कि सर हमारा ये ये गलती हो गई है, हमको क्या करना चाहिए। अच्छा सर, सर अगर ये लोग ये जवाब नहीं दिए तो आप क्या बोल रहे हो? मैं आपको सबको सजेशन दूंगा, मैं आपको सबको सजेशन दूंगा कि अगर आपकी असेंशियल डिटेल्स में अगर गलती हो गई है, है ना, तो आप क्या करना, आपका रिपोर्टिंग टाइम सपोज करना नौ बजे है, तो आप इससे पहले एक घंटा पहले पहुंच जाना, एक घंटा पहले पहुंच जाना। वहाँ पे जाके अपने किसी पेरेंट्स के साथ या अपने से थोड़े बड़े के साथ वहाँ पे जाके उस सेंटर हेड से आप बात करना। सेंटर हेड को बोलना सर ऐसी ऐसी बात है, हमको क्या करना चाहिए, वो आपको वहाँ पे पूरी तरीके से गाइड करेंगे। और आपको मैं निश्-, मैं आपको गारंटी बोल दे रहा हूँ कि वहाँ पे एग्ज़ाम देने आपको मिलेगा। होता क्या है दोस्तों, अगर आपने ये सब चीज़ें गलत भर दी ना, तो आप जब एडमिशन लेने जाओगे ना, तब आपको सिंपल सा काम करना रहता है कि आपको एक एफिडेविट बना के देना पड़ता है कि सपोज करना मैंने जेंडर अपना गलत भर दिया है, तो आपको एक एफिडेविट बनाना पड़ेगा कि सर ये कि उनको देना पड़ेगा यूनिवर्सिटी को कि जब फॉर्म भरते समय मैंने जेंडर अपना मेल नहीं फीमेल भर दिया था, है ना, तो मेल हूँ मैं, ये, ये एफिडेविट है मेरा, ये एफिडेविट बना के दे दोगे तो वो कंसिडर कर लेते हैं दोस्तों, है ना। तो बिल्कुल भी घबराने की आप लोगों को बात नहीं है, इत्मीनान से सुकून से अपनी तैयारी करते रहिए, है ना। अगर इन असेंशियल डिटेल्स में गलती हुई है तो वहाँ जाके सेंटर, हर सेंटर का जहाँ पे आप एग्ज़ाम देने जाते हो वहाँ का एक सेंटर हेड होता है, वो सेंटर हेड को जाके ये, ये बात बताना किसी बड़े के साथ कि सर ऐसी ऐसी बात हुई है, मेरे से ये ये गलती हुई है, मेरे को क्या करना चाहिए और मेरे को कैसे करना चाहिए, क्या करना चाहिए, कब तक करना चाहिए, वो आपको अच्छे से गाइड करेंगे। और अभी भी आप आस मत छोड़ो, इन नंबर्स पे आप अभी भी इन नंबर्स पे आप बात करके गाइडेंस ले सकते हो, इन नंबर्स पे आप गा-, लेके गाइडेंस ले सकते हो। पर मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि आपको आपका एडमिट कार्ड आएगा, सबका एडमिट कार्ड आएगा। अच्छा सर, अच्छा अब इसमें ना, इसमें एक कंडीशन है सर कि मैंने एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड में अपना फ़ोटो अपलोड ही नहीं किया तो, तो भाई ऐसा होगा ही नहीं। अगर आपने एडमिट कार्ड में अपना फ़ोटो अपलोड ही नहीं किया तो सर्वर ही आपको फॉर्म नहीं लेने देगा। सर्वर भी तो है ना वहाँ पे, वहाँ पे सॉफ्टवेयर जो है उसको भी तो पता चलेगा ना कि भाई आपने एडमिट कार्ड में, आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म में फोटो ही नहीं डाली, सिग्नेचर ही नहीं डाली, तो वो क्या आपको, वो आपको वो थोड़ी कर लेगा, फीस थोड़ी ले लेगा आपसे, ऐसे नहीं होगा, है ना। तो फोटो तो आपने डाली होगी, गलत डाली होगी या ऊपर नीचे डाली होगी, वो मैं आपको असेंशियल और नॉन असेंशियल में बता चुका हूँ। लेकिन एडमिट कार्ड सबका आएगा, एग्जाम देने मिलेगा दोस्तों, क्योंकि आपने दोस्तों पैसे भरे हैं तो आपको एडमिट कार्ड Ninety ninety five percent cases में एडमिट कार्ड आता है। फाइव परसेंट केसेस ऐसे रहते हैं कि आपने बहुत ही ब्रूटल मिस्टेक कर दी। एग्जाम्पल सर आपने क्या किया, आपने फोटोग्राफ में अपनी जगह किसी और का नाम डाल दी, किसी और का फोटो डाल दिया। अब ऐसे ऐसे में तो फिर आपका एडमिट कार्ड रिजेक्ट, फिर तो फिर रिजेक्ट ही होगा। पर 95% केसेस में एडमिट कार्ड दोस्तों आएगा, आपको एग्जाम देने मिलेगा। और इन असेंशियल इन असेंशियल डिटेल्स में आपकी कोई गलती होगी तो आप इन हेल्पलाइन नंबर में बिल्कुल पूछ के बात कर सकते हैं, पर चिंता की बात नहीं, आपको आपको देने को एग्ज़ाम मिलेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये ये सेशन आपको पसंद आया होगा। फिर भी इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन में कमेंट कर सकते हो दोस्तों। I will be very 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 happy to assist you. तब तक के लिए दोस्तों ऐसे ही निरंतर अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे Bhushan Science के यूट्यूब चैनल पे। You have been a lovely audience. Tata bye bye, शब्बा खैर, टेक केयर।